नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज सैंतीस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका सवाल सुनने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा। आज का वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज मैं राहु लाइन के फल के विषय में और इसको देख के कि आप कैसे समझें कि आपके जीवन पर भी अनचाहे तकलीफ़ें आ सकती हैं, उसका आपको कैसे परिचय मिले, इस ये वीडियो के माध्यम से उस सब की जानकारी दी जाएगी। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण, राहु लाइन के फल के विषय में इस वीडियो से चर्चा की जाएगी, उसके दुष्प्रभाव के विषय में मेनली चर्चा की जाएगी, क्योंकि इसका बहुत अच्छा प्रभाव जीवन पर देखने को नहीं मिलता, इसका दुष्प्रभाव ही जीवन पर देखने को मिलता है। तो उस विषय पर इस वीडियो के माध्यम से पूर्णतः चर्चा की जाएगी और आप खुद भी अपने हथेली को देख के ये समझ सकते हैं कि ये लाइंस है तो ये तकलीफ वाली लाइंस है, इस पीरियड में आपको तकलीफ होगा। तो वैसी ही कुछ घटना इनके जीवन पर भी हुई। जब इनकी हथेली मेरे पास आई, मैंने इनको कुछ कहा कि इस एज में तकरीबन आपके थर्टी सेवन ईयर्स में कोई बहुत बड़ी तकलीफ मुझे दिख रही है। तो इन्होंने कहा जी हाँ, अनचाही तकलीफ आ गई है मेरी लाइफ पर, जिस तकलीफ में ना तो मैं इन्वॉल्व थी और ना ही मैं मैंने एक्सपेक्ट किया था कि मेरे जीवन पे ऐसी तकलीफ़ें भी आ सकती हैं। मेरा दूर दूर तक उस चीज़ से कोई वास्ता नहीं था, फिर भी ये तकलीफ़ें मेरे जीवन पे आई। वो तकलीफ़ें इनके ऊपर कुछ इल्ज़ाम लगा है। तो राहु लाइन का फल क्या होता है, अब मैं आपको समझाता हूँ। देखिए, इसका फल जो है ना, कभी-कभी ये आपको एक्सीडेंट करा देता है, कभी ये आपको बहुत ज़्यादा स्वास्थ्य की प्रॉब्लम दे देता है, या कभी आपको ये अनचाहे तकलीफ़ दे देता है जो आप कभी सोच भी नहीं सकते। जैसे कोई बीमारी, कोई इल्ज़ाम लगना, कोई केस मुकदमा होना, जेल जाना, एक्सीडेंट हो जाना, चोट लग जाना, तो वो बहुत सी स्थितियों को देख के उस चीज़ का परिचय मिलता है। तो राहु लाइन रहने से अगर स्ट्रांग राहु लाइन हो तो वो दिक्कत करता ही करता है। तो अगर आपकी हथेली पर भी राहु लाइन है, अभी मैं दिखाऊंगा उसे, तो वो चीज़ें आपको दिक्कत करेंगी आपके जीवन पर, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। और कभी-कभी क्या होता है ना कि राहु लाइन उतनी स्ट्रांग नहीं होती जो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कतें कर दे, तो उसको समझना पड़ता है कि ये कितनी स्ट्रांग है या ये कम, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग तो नहीं, ये बहुत कमज़ोर तो नहीं, ये मीडियम में तो नहीं। तो उस चीज़ को समझ के ही इसके विषय पे जानकारी दी जाती है। तो पहले चलो इसको मैं थोड़ा क्लियर करता हूँ। ये इनका दूसरा पिक है और इनकी थर्टी सेवन ईयर्स में, अभी इनकी थर्टी सेवन ईयर्स की आयु प्रगति पर है। अगर मैं वहाँ से चीज़ों को एकदम क्लियर करके दिखाऊँ आपको तो ये देखो, ये तकरीबन यहाँ पर इनकी आयु आ गई, ये ट्वेंटी टू की, ठीक है, ये तकरीबन थर्टी टू। देखिए थर्टी सेवन में एक राहु लाइन ने यहाँ पर से कट किया तो इस पीरियड में इनको तकलीफ़ें आई जीवन पर और ये एज इनका बेहतर एकदम बता रहा है कि इस फेज़ में आपको दिक्कतें आनी थी और ये मेरे द्वारा भी कही गई। एक तकलीफ़ और थी इनकी तकरीबन थर्टी ईयर्स के अराउंड, लेकिन उस समय क्या था ना, उस समय इनकी प्रोग्रेस लाइन कंट बनी हुई थी, तो वो दिक्कत आई होंगी ट्वेंटी नाइन थर्टी के अराउंड, लेकिन प्रोग्रेस लाइन थी तो पता नहीं चला होगा। यहाँ पर एक जो है ना, एक आपकी थर्टी सिक्स में एक प्रगति के योग थे, लेकिन थर्टी सेवन में एक बहुत बड़ी दिक्कत थी। तो उन्होंने मुझसे कहा कि ये चीज़ें कब तक सॉर्ट आउट हो जाएगी। देखिए क्या है ऐसा कि आपकी फेट लाइन वहाँ पर से सात है, अगर मैं आपकी भाग्य रेखा को देखूँ तो ये सात है, लेकिन ये राहु लाइन रहने की वजह से हो क्या रहा है ना कि ये लाइन कहीं ना कहीं आपको परेशानी क्रिएट कर रही है, बेमतलब का परेशानी की जो मैं बात कर रहा हूँ ना, वो वाली ये लाइन्स आपको दे रही है। तो ये इसका अवधि एक से डेढ़ वर्ष का रहता है, एक से डेढ़ वर्ष तो ये परेशान आपको कर सकता है। इसके रिगार्डिंग मैंने इनको बेहतर उपाय बताया, उस उपाय का मैं अभी चर्चा कर देता हूँ। ये चूँकि यूनिवर्सल उपाय है इसलिए मैं इस उपाय का चर्चा कर दूंगा। आपको अगर हाथ पे राहु लाइन फील हो और वो एज आपकी नज़दीक हो तो आप शिवलिंग पर जल चढ़ाना स्टार्ट कर दीजिए और शनि मंदिर जाना, दिया जलाना स्टार्ट कर दीजिए। इसके फल को बहुत हद तक मारने के लिए सहायक होता है। तो अभी इनका क्वेश्चन था कि आगे कब से इनकी ज़िंदगी नॉर्मल सामान्य होगी। सामान्य अभी भी है, लेकिन थोड़ा टेंशन हो गया, इन पर कुछ इल्ज़ाम लग गया है जो ये डिज़र्व नहीं करती। तो देखिए ये राहु लाइन तो एक साल आपको परेशान करेगा। जो मैंने आपको उपाय बताया अगर वो आप करेंगी तो हो सकता है कि कुछ ही समय आपका कम लगे। हो सकता है कि मान लो इसकी अवधि एक साल डेढ़ साल की है तो वो आपका छः मंथ में ही क्लियर हो जाए, या फिर उतने विशेष दिक्कत ना, या फिर आप उस चीज़ से निकल जाओ, लेकिन उपाय आपको करना पड़ेगा। इसके बाद से आपकी जीवन रेखा काफ़ी स्मूथ है। और उपाय जो मैंने आपको बताया वही इनको भी बताया, ऐसा कुछ मत समझ लेना कि मैं यह करवा रहा हूँ, वो करवा रहा हूँ, ये करा रहा हूँ, महामृत्युंजय जाप करा रहा हूँ, वो सब आप खुद से करो। मेरे द्वारा कोई भी उपाय दिया जाता है ना, वो खुद से करने हेतु ही दिया जाता है, तो वो आप खुद से करें। ये मत समझ लेना, ये होती है ना यज्ञ वज्ञ वाली बात। चलो मैं इसको तो ज़्यादा नहीं बोलूँगा, लेकिन ये मेरे समझ से बाहर की चीज़ें हैं। मैं यही समझता हूँ कि आप अगर आपको उपाय करना है तो आप खुद से करिए और आप ईश्वर की खुद से आराधना करिए। दूसरा करेगा उससे आपको क्या बेनिफिट होगा पता नहीं, मेरे समझ से बाहर की बात है। अगर आप लोग कराते हैं आपको फ़ायदा हो रहा है तो वो अलग बात है, लेकिन ये मेरे समझ से बाहर की बात है। मैं जनरल उपाय देता हूँ और जो इस तरीके से मैं चीज़ों को देखता हूँ, समझता हूँ, उसी तरीके से मैं चाहता हूँ कि आप भी वो करो। जो करने से मुझे फ़ायदा होता है मैं वही चाहता हूँ कि वो आप भी करो। समझ रहे हैं ना? चलिए, तो ये इनका बहुत ही स्ट्रांग जीवन रेखा उसके बाद से एकदम क्लियर कट प्रतीत हो रही है, तो इसमें कोई विशेषतम दिक्कत नहीं होगी। मेनली वही एज में प्रॉब्लम थी जो मैंने आपको दिखाया। इसके बाद से स्मूथ एक बड़ी तरक्की आपका वेट भी कर रही है। अगर इस एज का मैं निर्धारण करूँ तकरीबन 43 44 ईयर्स के अराउंड बड़ी तरक्की होगी आपकी। इसमें नो डाउट है कि 43 44 में आपकी तरक्की होनी लाजमी है, एकदम तय तमन्ना वाली बात है। उसके बाद से एक हल्की राहु लाइन है और फिर आपकी प्रगति के योग बने हुए हैं, एक यहाँ पर से भी है। तो ये मैं इस राहु लाइन को इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि आपको जो मैंने उपाय दिया ना, अभी इस आने में पंद्रह साल की समय है।
इसलिए मैं आपको ये नहीं बता रहा हूँ, अगर आप, मैंने जो आपको उपाय दिया अगर आप वो करेंगे तो आपको इससे ही फ़ायदा हो जाएगा, वो सबका उतना कोई दुष्प्रभाव नहीं आएगा। अगर मैं इतना कॉन्फिडेंस से बोल रहा हूँ तो ऑब्वियसली कि मेरे कलीग ने या फिर मेरे क्लाइंट्स ने ये चीज़ किया होगा, उनके जीवन पे फ़ायदा आया होगा, तभी मैं इतना कॉन्फिडेंटली बोल रहा हूँ, अदरवाइज़ क्यों बोलूँगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप करोगे ना तो महादेव में इतनी ताकत है, श्रद्धा से भिड़ जाओ तो फिर वो कोई समस्या आपके ऊपर आने देंगे ही नहीं, ये एकदम गारंटी वाली बात है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे। बाकी आगे का जीवन कैसा रहेगा, देखिए आगे का जीवन एकदम मस्त मक्खन है, स्मूथ है, तरक्की भी करते रहेंगे। अभी आप एक तकरीबन अगर मैं इस एज को निकालूं तो ये fifty three, fifty three, fifty four years की आयु आ रही है, तो वैसा कोई दिक्कत नहीं है, वो चीज़ें आप करोगे तो वो ख़त्म हो जाएगा, कंटिन्यू प्रोग्रेस लाइन आपकी बनी हुई है। इस केस में प्रगति आप करती रहोगी। फेट लाइन भी इनकी ठीक ठाक ठीक ठाक चल रही है, तो इस केस में क्या होता है ना, थोड़ा प्रोफेशन चेंज या कुछ प्रोफेशन एडअप होता है अगर आपकी फेट लाइन यहाँ से ऐसे करके चले तो, लेकिन इनकी फेट लाइन समानता ठीक ठाक चल रही है, आगे ये जुट भी सकती है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो फेट लाइन का वैसा कोई विशेष दिक्कत नहीं है, पतली ही है, तो इनका बेनिफिट तो आपको मिलेगा। ये देखो यहाँ भी एक है, यहाँ से भी आगे चल रही है, आगे यहाँ से भी बढ़ रही है, तो इस फेट लाइन में जान है, ये मैं कह सकता हूँ, और उतना प्रभावी नहीं है फेट लाइन, लेकिन फिर जीवन रेखा स्मूथ है, प्रोग्रेस लाइन है, फेट लाइन थोड़ी भी है, तो आपको आपका ज़िंदगी कट जाएगा। और एक मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग भी आपकी हथेली पर डेवलप किए हुए हैं, तो इस केस में आगे आप प्रॉपर्टी भी बना पाओगी। और जो आपके तरक्की के योग दिख रहे हैं, इससे ये चीज़ें एकदम स्पष्ट रूप से कही जा सकती है कि आपके द्वारा प्रॉपर्टी बनाई जाएगी, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो ये था इनका क्वेश्चंस और मैंने इनको कुछ बताया, कुछ लॉजिकल तरीके से और चीज़ों को समझाया, कोई फेक बातें नहीं, एकदम ओनली इनके हथेली के विषय में ही बताया गया और रियल बातों की, की चर्चा की गई है। तो अभी मैं इनके पाम का एनालिसिस करूंगा, वहाँ से स्थितियों को और अच्छे तरीके से क्लियर करूंगा, हथेली पर क्या अच्छे खराब योग बन रहे उसको भी बताऊंगा। तो सर्वप्रथम इनकी हथेली का कलर तो गुलाबी है, नो डाउट, स्किन थिन पाम है, तो इसमें राज्यों की प्राप्ति होती है और स्क्वायरिस है, तो मध्य मेष को ऐसे लोग सफल बनते हैं। और गद्देदार कैसे आप फील करोगे, तो पाम, मुझे तो पाम देख के ही पता चल जाता है, क्योंकि मैंने इतना पाम ही देखा है अपने लाइफ पे कि मुझे देख के ही चीज़ें समझ में आ जाती है, ये राज्यों कारक है कि नहीं, ये हार्ड है कि ये गद्देदार है, वो चीज़ें समझ जाती है। तो जैसे आप भी बहुत पाम देखोगे ना, आप भी पाम को एनालिसिस करोगे, देखोगे, तो आप भी इस चीज़ को समझ जाओगे। ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये मेरे पास कोई जादू नहीं है, ये मैंने इतना प्रैक्टिस किया है ना इस चीज़ पे, और इतना प्रेडिक्शंस हमारा सही होता है, लोगों को मैं जो बताता हूँ ठीक ठाक भगवान के कृपा से सही होता है। तो इस केस में मैंने बहुत देखा, एक्सपीरियंस किया, इसलिए मैं देख के ही समझ जाता हूँ कौन सा राजयोग है और कौन सा मेहनत वाला है और कौन सा बहुत ही ख़राब अवस्था है। तो आप भी ये समझ जाओगे समय के साथ साथ, जो है ना, इस पर टाइम दोगे तो आप समझ जाओगे, कुछ चीज़ें एक्सपीरियंस से भी आती हैं। तो बहुत ही बेहतरीन हथेली है इनकी और इस पर ग्रहों में अच्छी खासी स्ट्रेंथ है। इस केस में व्यक्ति को राजयोग का फल मिलता है। और राजयोग को लेकर कन्फ्यूज़न में मत रहना, ये सबके हथेली पर रहता है, किसी को ज़्यादा किसी को कम, कोई दस हज़ार कमाता है, कोई एक करोड़ कमाता है, डिफरेंस है ना। तो उसके हथेली पर ऑब्वियसली ज़्यादा राजयोग कारक अवस्था बनी होगी, इनके हथेली पर भी सिक्सटी परसेंट के अराउंड का फल आ रहा है। तो इस केस में लाइफ तो आपकी मस्त में बीतेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी मैं देखूँ इनके हथेली पर इनकी गुलाबी गुलाबी भी धन को अट्रैक्ट करेगी, दूसरी इनकी थंब को। स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रही हैं, ऐसी महिलाएँ झुकती नहीं है और ये वकील हैं, एडवोकेट हैं ये, और इनकी देखो तो इनकी बृहस्पति फिंगर बड़ी है। तो इस पाम को देख के मैं ये कह सकता हूँ कि आपके लिए प्रोफेशन सुटेबल है, क्योंकि देखो जब एडवोकेट की बात आती है तो नज़र कहाँ जाती है? नज़र जाती है जुपिटर फिंगर पर। जुपिटर फिंगर आपका बड़ा हो तो लीडरशिप क्वालिटी, बोलने में सक्षम, दार्शनिक सोच, और आप एडवोकेट हो, आपको बोलने भी आना चाहिए, आपकी दार्शनिक सोच भी होनी चाहिए और कहीं ना कहीं आपकी लीडरशिप क्वालिटी भी होनी चाहिए दूसरों को मैनेज करने की। तो ये फिंगर पे नज़र जाता है, ये फिंगर मुझे बड़ा दिख जाता है ना, तो मैं कहता हूँ आपने अपने लिए सही प्रोफेशन चुना। अगर ये फिंगर मुझे थोड़ा डाउटफुल केस में रहता है तो फिर मैं मैं कहता हूँ कि आप थोड़ा और चेंज कर लो, थोड़ा और अपने जीवन के विषय में कुछ और चीज़ें समझ लो, देख लो। तो ये इनका प्रोफेशन ठीक है इनके हिसाब से, इनके पाम के हिसाब से, और इनकी थंब भी काफ़ी शानदार है, तो ऐसी तो झुकना तो आपको आता ही नहीं। व्यक्तित्व का परिचय करा रही है शानदार। दो लाइंस बेसिकली बनी हुई, इन लोग को विशेषकर सपोर्ट नहीं मिलता, ये लोग बिना सपोर्ट के ही शेर हैं, शेर को क्या आवश्यकता है कि उसका कोई सपोर्ट करे। दूसरी इनकी देखो तो इच्छा शक्ति प्रबल है और तर्क शक्ति भी अच्छी। इस केस में व्यक्तित्व का काफ़ी शानदार है, बहुत स्ट्रांग थंब, बहुत रेयर केस में ऐसे थंब देखने को मिलती है जो अपने दम पर चीज़ों को बहुत दूर तक ले जाती है। अपने दम पर ये लोग बहुत कुछ अचीव करते हैं अपने जीवन पर और इन लोगों को झुकने नहीं आता। बहुत अच्छा शानदार है और अपने लाइफ को सेट करना है, फिर बहुत कुछ करना है, अपने सम्मान की रक्षा भी आप कर पाएंगी। थंब बहुत स्ट्रांग है, तो ये सीधा सीधा आपके व्यक्तित्व का परिचय करा रही है। अधिकारी, चीज़ों को मैनेज करना, बड़े प्रशासनिक अधिकारी, बड़े I S, I P S officer, उनके हथेली पर ऐसे थंब देखने को मिलती है। तो ये अच्छा है, ये आपकी बोल्ड पर्सनैलिटी का सूचक है। समझदारी की लूप भी काफ़ी अच्छी बन रही है, इस केस में आप काफ़ी समझदार हैं, चीज़ों को समझदारी से करती हैं, ये बहुत अच्छी बात है। दूसरा, खड़ी लाइन बनी है तो आप ख़राब नहीं हैं, आप दिल की दिल की आप काफ़ी अच्छी हैं। कोई आपके साथ गलत भी करे तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप उसके विषय में कभी गलत नहीं सोच सकती। ये दिल के काफ़ी साफ़ सुथरा इंसान होते हैं। बृहस्पति फिंगर बड़ी है, इस केस में थोड़ा ईगो हर्ट होगा, लेकिन पॉजिटिव वे में लिया जाए इस चीज़ को, क्योंकि आप सोचेंगे कि नहीं मुझे भी कुछ करके दिखाना है, मैं भी कुछ बड़ा करूँगी, इस टाइप में ईगो हर्ट होगा। दूसरी की बातें चैलेंज के रूप में लेके आप उस कार्य को करेंगी, ये बढ़िया चीज़ है। और दूसरी आपकी सन बुध, सन और सैटर्न के अटैचमेंट, तो व्यक्ति कैलकुलेटिव होती है, लेकिन हाँ खर्चे भी इनके फालतू के होंगे, कभी-कभी हो जाया करेंगे, ये भी कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अपने टैलेंट के दम पर अगर आपकी सूर्य फिंगर टिंड कर जाए आपके सैटर्न की तरफ, तो अपने दम पर ऐसे व्यक्ति बहुत कुछ अचीव करते हैं अपने जीवन पर, निसंदेह। बुध फिंगर छोटी है तो थोड़ा लापरवाही रहेगी, शाइन वाइन करना आपको देख के चाहिए किसी भी चीज़ में। और ये लापरवाही अगर आपका ख़राब समय आ जाएगा, जैसे आपका राहु का समय आ गया, तो एक डिसीजन मेकिंग की प्रॉब्लम, जिसको मैं लापरवाही से भी तुलनात्मक स्थिति बताता हूँ, और एक आपकी हो गई आपके अपने स्वयं के प्रति लापरवाही। इस दोनों ही केस में आपके ख़राब समय में आपको फल इसका दुष्प्रभाव ही मिलता है, दुष्फल ही मिलता है।
होता क्या है ना, आपने बिना सोचे कोई निर्णय ले लिया या फिर सोच समझ के भी गलती आप कर रही हैं बिना किसी से पूछे ओवर कॉन्फिडेंस में, और ये डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तो उस निर्णय की वजह से आपके जीवन पर तकलीफ़ें आ सकती हैं। ये बहुत बहुत कॉमन है। इसलिए आपको मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ या किसी को भी आप निर्णय सोच समझ के लिया करें, ये काफ़ी ज़रूरी है। फिर देखिए इनके तले पर बृहस्पति, इनकी बृहस्पति काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड है, तो व्यक्ति अपने कार्य क्षेत्र को बड़ा कर पाता है, लेकिन अपने सगे संबंधी से पारिवारिक दृष्टिकोण में ये जो लाइंस बन गई ना, इसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है। व्यक्ति के जीवन पे ना इनको सुनाने वाला बहुत कोई मिलता है और ये हर्ट काफ़ी बार होती है, फिर स्ट्रांग भी बनती हैं। ये लाइंस आपके जो सगे संबंधी रिलेटिव्स हैं उससे प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करता है। तो इस चीज़ के लिए मैं बताना चाहूँगा आपको कि ज़्यादा दिल के दिल पर किसी की बातें ना लिया करें। लेकिन बृहस्पति आपकी काफ़ी प्रबल है, बृहस्पति में कोई प्रकार का डिस्ट्रैक्शन नहीं है, तो वैल्यू मान सम्मान आपको उच्च स्तरीय मिलेगा, इसमें भी किसी प्रकार की परेशानी वाली बात नहीं है। फिर देखिए इनके तले पर यहाँ पर से हल्का सा एक स्क्वायर नुमा आकृति का डेवलपमेंट है। अगर ये बनेगी तो अथॉरिटी पोस्ट की प्राप्ति या इसके प्रॉपर फल क्या मिलते हैं, अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाना, और सबसे बड़ी बात है जिस भी मुकाम पर है उसमें एक सम्मानित पद पर पहुँच जाना। फिलहाल अभी बन रही है। जुपिटर मेनली उभारे तो ऐसे लोग दार्शनिक तो होते ही होते हैं, कुछ लाइन्स ऐसे बनी हुई हैं तो परोपकार वाले कार्य करना, लोगों की मदद करना आपको पसंद होगा। फिर देखिए यहाँ से दबाव, व्यक्ति काफ़ी मेहनती और थोड़ा वेट गेन कर सकती हैं आप, लेकिन एक जो आपके योग बन रहा है ना, आपकी वेट लाइन सूर्य की तरफ बढ़ रही है, तो इस केस में विदेशी धरती से धन लाभ को दर्शा रही है, या आप, आपकी घर की जो नेटिव प्लेस होगी उससे दूर अगर आपका वास होगा तो वहाँ पर सक्सेस को इंडिकेट कर रही है। तो ये एक दो बार ये आपकी यात्राएं भी विदेश में करा दे, इस चीज़ का भी ये परिचय करा रही है। और मेहनत का फल आपको मिल जाएगा फिफ्टी परसेंट के राउंड, और आपकी मेहनत भी आपको करना आता है, नो डाउट। ये लोग मेहनत कर सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से। फिर लाइन ऑफ एजुकेशन भी बनी हुई है, तो व्यक्ति की बेसिक नॉलेज काफ़ी अच्छी होती है, बेसिक नॉलेज में किसी प्रकार की कमी नहीं। ऐसे लोग अपने कार्य को सोच समझ के करते हैं, काफ़ी ज़्यादा आईक्यू लेवल के अच्छे होते हैं चीज़ों को समझने के लिए या समझाने के लिए, बहुत बेहतरीन। फिर देखिए एक लाइन आपकी पैतृक संपत्ति की तरफ से आई, तो वैसा कोई विशेषतम साथ नहीं, लेकिन फिर भी इस केस में पैतृक संपत्ति का साथ मिलता है और एक सूर्य रेखा, एक सोर्स ऑफ इनकम तो आपकी बनी रहेगी। और यहाँ पर एक मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग डेवलप कर रही है जो कि एकदम स्ट्रांग है, तो आने वाले 45 के बाद आपको प्रॉपर्टी मिलने के काफ़ी अच्छे चांसेस हैं या आपके द्वारा बनने के। फिर देखिए इनकी बुद्ध, ये बुद्ध थोड़ी गड़बड़ है, तो अंदर से घबराहट जल्दी हो जाएगी आपको। इसमें क्या होता है ना, आपका इम्यून सिस्टम वीक होता है, आपको नर्वस जल्दी हो जाती हैं, तो इस बात का ख्याल रखें कि ज़्यादा जल्दी नर्वस नहीं होना है, चीज़ों को समझना है। और सूर्य इनकी प्रबल है तो व्यक्ति को नेम फेम चाहिए, और ये लोग नेम फेम कमा भी लेते हैं अपने जीवन पर, इसमें भी किसी प्रकार का संदेह नहीं है।
फिर देखिए यहाँ पर से मंगल, दोनों ही मंगल लाजवाब। तो व्यक्ति काफ़ी मेहनती, मेहनत में किस कोई संदेह नहीं, एनर्जेटिक ज़बरदस्त। और मंगल अच्छा होता है तो आप कार्य को अच्छे तरीके से कर पाते हैं, स्वस्थ रहते हैं, स्वास्थ्य में किसी प्रकार की परेशानी नहीं होती है, आयु दीर्घायु होती है। तो मंगल लाजवाब, मंगल का आपको फल मिलेगा कि आपकी आयु बेहतरीन होगी और इस मंगल में आपको एनर्जी भी लाजवाब मिलेगी और दूसरी मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग है तो प्रॉपर्टी भी बना पाएँगी। चंद्रमा अच्छा है तो शानदार व्यक्तित्व, पर्सनालिटी वाइज काफ़ी अच्छी, और चंद्रमा अच्छा रहने की वजह से ये लोग जो होते हैं दिल के एकदम शीतल होते हैं, इन लोग के दिल में नहीं रहता किसी के प्रति कुछ नहीं। और मैं ये जानता हूँ कि दिल में रख के क्या फ़ायदा, दिल में रख के आप उसी में उलझे रहोगे। तो मुंह पे बोलने वाले इंसान मुझे ज़्यादा पसंद है, क्योंकि एक लॉजिकल तरीके से अगर सोचूं ना, या मैं आपको एक नज़रिया दूं, तो उनके दिल में आया वो बातें वो बोल के निकल गए, ठीक है, उनके दिल में फिर कुछ नहीं बचा। वो फिर कोई भी कार्य करेंगे तो एनर्जी से करेंगे और ज़्यादा टेंशन नहीं लेंगे। और एक पर्सन ऐसा है कि दिल में सब बातें रख लिया तो उनके दिल में वही बातें चलती रहेगी, वो क्या आगे का सोचेगा। तो इसको लॉजिकल तरीके से ऐसे समझो, तो इसको लॉजिकल तरीके से ऐसे समझे कि कभी भी ना किसी के प्रति कुछ रखने का मतलब नहीं बनता, अपने कार्य पर ध्यान दे। और दूसरा, इनकी चंद्रमा अच्छी है तो ये लोग विदेश विदेश से इन लोग को एक संबंध आता ही आता है, विदेश में यात्राएं होती ही हैं और विदेशी धरती से धन लाभ होता है, या घर से दूर का इनको सक्सेस दिखता है इस केस में। फिर देखिए इनके केतु माउंट पे एक बेहतरीन फिश जो कि आपके जीवन रेखा के साथ बनी है, तो इस केस में व्यक्ति को आकस्मिक धन लाभ करा देता है। इनको पैसे की विशेषकर दिक्कत नहीं आएगी, अगर ईश्वर से मांगेंगे कि मुझे ज़रूरत है, मुझे चाहिए, तो इनको मिल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। इनका फिश बहुत ज़बरदस्त है और आयु में भी ये बढ़ोतरी कर रहा है। फिर देखिए इनके शुक्र, स्ट्रांग शुक्र है तो लाइफ टाइम सोचने की आवश्यकता नहीं है, हर एक किस्म का लग्जरी का सुख मिलेगा। सपोर्टिव इनके जो भी इनके पार्टनर होंगे सपोर्टिव होंगे इनके लिए। और शुक्र की प्रधानता रहे तो फिर लाइफ टाइम सोचने की आवश्यकता नहीं, ये आपको हर एक तरह का ऐशो आराम देगा, पर्सनैलिटी अच्छी रखिएगा, खाने पीने के शौकीन, मेटाबॉलिज्म रेट अच्छा रहता है। ये लोग शुक्र जिसका प्रबल होता है ना वो फूडी होते हैं, वो नेचर के काफ़ी फूडी होते हैं और इन लोग को मिलता है तभी तो फूडी है। फिर देखिए इनकी हथेली पर ये कुछ लाइंस बनी हुई है, तो इस केस में व्यक्ति को पैसे आ जाते हैं। शुक्र साफ सुथरा है तो फिर जब जैसे काले बादल हटेंगे ना तो कंफर्ट के लिए गाड़ी मकान वाहन के लिए सोचने की आवश्यकता नहीं है, आपको मिल जाएगा आपके कंफर्ट के अकॉर्डिंग। मैं तो क्लियर बोलता हूँ, शुक्र बढ़िया है तो फिर सोचो मत, खाने पीने कपड़ों के लिए कभी सोचने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। दो लाइंस बनी हुई लग्जरी का सुख मिलेगा और इनकी मंगल ज़बरदस्त है, एनर्जी वाइज खतरनाक, पराक्रम माइंड ब्लोइंग। और मंगल अच्छा हो तो व्यक्ति किसी के सामने झुकता नहीं है, कार्य में काफ़ी एनर्जेटिक और ईमानदार। आप मंगल अच्छे व्यक्ति को ना ईमानदार घोषित कर सकते हैं अपने कार्य को लेके। फिर देखिए इनके तरीके पर जीवन रेखा, स्ट्रांग जीवन रेखा, आयु दीर्घायु 75 ईयर प्लस, आयु में किसी प्रकार का संदेह नहीं है। और अभी मैं इनका दूसरा पिक लाऊंगा।
जीवन रेखा आपने देखा बहुत बेहतरीन है। तकरीबन बाईस में तेईसवें वर्ष से आपकी कमाई के योग भी दिख रहे थे और कंटिन्यू बेसिस पर चल ही रहे थे। और एक दिक्कत आपकी उनतीस में आई होगी और उससे छब्बीस में तरक्की थी, आपकी तीस में तरक्की थी, एक थर्टी सिक्स में भी तरक्की थी, लेकिन एक थर्टी सेवन में दिक्कतें थी। एक साल का पीरियड रहेगा उस समय, उसके बाद से जीवन रेखा स्मूथ है। फोर्टी टू में बड़ी तरक्की का योग है और एक फोर्टी फोर में भी है और एक हल्की राहु लाइन है तो वो कोई विशेषकर नहीं है, फोर्टी सेवन में भी है। तो तरक्की आपकी मूलतः ये फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री में कोई दिक्कत वाली बात आ रही है, ये तो फोर्टी नाइन हो गई, फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री में दिक्कत है, मैं उपाय दे दूंगा, बाकी तरक्की का योग है। तो इस हिसाब से कहना एकदम अनुचित नहीं है कि आगे का समय आपके लिए बेहतर है। ये इस साल का कष्ट निकलेगा, उसके बाद से विशेषकर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऊपर नीचे हल्का फुल्का जीवन में होगा, वो तो जीवन का पार्ट है, चलता रहता है, क्योंकि भाग्य रेखा आपकी हल्की फुल्की सी कभी टूट रही है, टूटी टूटी हुई प्रतीत हो रही है हमें। इस केस में क्या होता है ना कि व्यक्ति को चलते चलते कभी नुकसान हो गया, कभी फ़ायदा हो गया, लेकिन ये चलता रहेगा। इसके लिए आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, मैं इसको समझा देता हूँ। तो जीवन रेखा बहुत बढ़िया, आयु में कोई परेशानी वाली बात नहीं है, माइंड रेखा भी ज़बरदस्त, दिमाग की काफ़ी तेज। अभी जो आपका समय चल रहा है थर्टी सेवन ईयर्स का, तो वहीं पर से एक हल्की सी दिक्कत वाली परेशानी वाली एक इंडिकेशन है, उसके बाद से आपकी माइंड रेखा भी काफ़ी स्मूथ है। अब ये फेट लाइन को देखो तो आपके बाईसवें वर्ष से सक्रिय थी, फेट लाइन चल रही थी। इस हथेली पर ना फेट लाइन उतनी बहुत गजब की नहीं है। अगर इस हाथ पर फेट लाइन गजब की होती ना तो फिर मज़ा आ जाता। इनकी फेट लाइन गजब की पता है कब से हुई है, इनकी 45 के बाद से। 45 के बाद से इस फेट लाइन में देखो एक अलग ही चमक है और कंटिन्यू जीवन का लास्ट पीरियड तक है। तो जीवन का लास्ट पीरियड आपके लिए काफ़ी उम्दा है और मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग भी बने हुए हैं। तो इस केस में आपको प्रॉपर्टी का साथ भी मिलता है एक से ज़्यादा। इसके पहले की फेट लाइन कैसी है ना कि मान लो दो साल आपका अच्छा रहा, एक साल कुछ डिस्ट्रैक्शन हो गया, वो पैसे को लेके है, धन को लेके है, जितना कमाई हो रहा है उससे थोड़ा कम हो गया। लेकिन 45 के बाद जो आपकी फेट लाइन है ये तो भयानक है, ज़बरदस्त। इसके पहले थोड़ी सी आपको हो सकता है कि आपको ये चीज़ फील हो कि मैं जितना डिजर्व करता हूँ उतना कमाई नहीं हो पा रहा है, लेकिन कमाई मूलतः हो जाएगी, आपका दिन निकल जाएगा बढ़िया से। जैसे राहु लाइन हटेगा ना, दिन बढ़िया से निकल जाएगा, मध्यम स्तरीय कमाई होती रहेगी। 48 के 45 के बाद ना गजब की तरक्की होगी आपके जीवन पर। आप प्रॉपर्टी बनाओगी, पैसे आएंगे तभी तो बनाओगी। प्रारंभिक समय से फेट लाइन ठीक थी, नॉर्मल नॉर्मल फल मिला होगा, लेकिन मस्त आपकी फेट लाइन 45 के बाद हुई है, गजब की फेट लाइन हुई है। यहाँ पर से भी एक स्क्वायर से तो प्रॉपर्टी मूलतः ऐसे लोग बना ही लेते हैं। बुध रेखा भी इनकी डेवलपिंग स्टेज पे है, तो आगे चलकर कुछ व्यापार भी इनके द्वारा किया जा सकता है। व्यापारिक दृष्टिकोण से भी स्थिति अच्छी है, बट मनी ट्रायंगल प्रॉपरली नहीं बना, हल्का टूट गया। तो इस केस में क्या होता है ना कि यहाँ से भी गैप है, तो पैसे जमा करने में दिक्कत होती है। ऐसे लोग पैसे जमा करना चाहती हैं, लेकिन कुछ ऐसे खर्च हो लग जाते हैं जीवन पर कि पैसे खर्च हो जाते हैं। तो ये आपके पैसे जमा करने की टेंडेंसी आ जाएगी या जमा हो जाएगा, तभी होगा जब आपके पास ज़्यादा इनकम होगा। वो ज़्यादा इनकम आपका 45 के बाद मुझे दिख रहा है। क्लियर कट रूप से आपकी सूर्य रेखा के साथ बनी हुई एक सोर्स ऑफ इनकम बनी रहेगी और साथ साथ प्रॉपर्टी भी बनाओगे और जीवन के लास्ट पीरियड तक फेट लाइन का कोई दिक्कत नहीं है। तो 45 के बाद गोल्डन पीरियड, इससे पहले आपकी ज़िंदगी अच्छी बीत जाएगी। इस राहु लाइन का पीरियड एक साल का है, इसके बाद से कोई विशेष कर दिक्कत नहीं है। तो ये था इनके तली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको नहीं, एक चीज़ एक चीज़ छूट गया। इनका जो है ना हार्ट लाइन के विषय में बताना मैं छोड़ दिया था। देखो, इनकी हार्ट लाइन भी ना, इनकी हार्ट लाइन भी अच्छी है, लेकिन थोड़ा इमोशनल नेचर इंडिकेट कर रही है। तो इस केस में क्या होता है ना कि व्यक्ति इमोशनल होते हैं, परिवार से काफ़ी ज़्यादा अटैच्ड होते हैं, प्यार करने वाले होते हैं। हार्ट लाइन आपकी अच्छी है, लेकिन थोड़ा इमोशनल आपको प्रतीत कर रही है। और जो इमोशनल होते हैं वो ऐसे भी गलती नहीं करते। इन्होंने मुझसे कहा कि मेरे पर जो इल्ज़ाम लगा है, मैंने गलती नहीं की, उसकी पुष्टि इनकी हार्ट लाइन करा रही थी। तो निश्चिंत रहे, ये आपके ऊपर आकस्मिक दिक्कतें आ गई, ये खत्म हो जाएंगी समय के साथ। जो मैंने उपाय दिया उसको करो और आगे के जीवन आपकी अच्छी है, हंड्रेड परसेंट वाली बात है। तो ये था इनका हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श चाहते हैं तो हमारा WhatsApp number description में मिल जाएगा, लेके आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।